ओम नमः शिवाय। Jhansi ki Rani इस पाठ को हम पढ़ रहे थे। आप अपनी बुक में पेज नंबर 73 निकालिए। महलों ने दी आग, झोपड़ी ने ज्वाला सुलगाई थी, यह स्वतंत्रता की चिंगारी अंतरतम से आई थी। झांसी चेती, दिल्ली चेती, लखनऊ लपटें छाई थी, मेरठ कानपुर पटना ने भारी धूम मचाई थी। जबलपुर कोल्हापुर में भी कुछ हलचल उकसानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। यहाँ पर अब अंग्रेज़ों के प्रति जो भारतीयों का गुस्सा था वो अब एक युद्ध का रूप ले रहा था और इसी का वर्णन यहाँ पर कवयित्री ने किया है। वो कह रही हैं कि अंग्रेज़ों से अपनी आज़ादी छीन लेने की बात महलों में आग की तरह फैल रही थी, तो जो समाज के अन्य वर्ग थे वो भी अंग्रेज़ों के प्रति बहुत गुस्से में, बहुत क्रोध में भरे हुए थे। आज़ादी प्राप्त करने का जो यह जोश था, जो यह जुनून था कि हमें आज़ादी प्राप्त करनी है, यह जुनून उनके हृदय से निकल रहा था। अंतरतम यानी हृदय से निकल रही थी कि हमें स्वतंत्रता की इस चिंगारी को जलाए रखना है और स्वतंत्रता हमें प्राप्त करनी है। ये सारी जो बातें थी वो उनके लोगों के मन से, अंतरतम यानी उनके हृदय से आ रही थी। झांसी चेती यानी झांसी सचेत हो चुकी थी, जाग चुकी थी। इसके साथ साथ दिल्ली भी जाग चुकी थी, तो लखनऊ में भी यह जोश आग की लपटों के समान फैला हुआ था। इसके अलावा मेरठ, पटना, कानपुर में आज़ादी प्राप्त करने की बात सबके दिलों में थी। जबलपुर और कोल्हापुर के लोगों में भी यह बात भरनी थी, अर्थात उनके मन में भी आज़ादी का उत्साह जगाना था, उनको भी आज़ादी प्राप्त करने के लिए प्रेरित करना था। ये कवयित्री कह रही हैं कि ये जो सारी बातें हैं वो हमें जो बुंदेलखंड के हरबोले हैं हमने उनके मुंह से सुनी है कि झांसी की जो रानी थी वो बहुत ही वीर थी और वीरतापूर्वक युद्ध करते हुए उसने वीरगति पाई थी। इस स्वतंत्रता महायज्ञ में कई वीरवर आए काम, नाना धुंधु पंत तांतिया, चतुर अजीमुल्ला सरनाम, अहमद शाह मौलवी, ठाकुर कुंवर सिंह सैनिक अभिराम, भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे जिनके नाम। लेकिन आज जुर्म कहलाती उनकी जो कुर्बानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी।
कवयित्री कह रही हैं कि आज़ादी के इस महायज्ञ में कई वीरों को अपनी जान की आहुति देनी पड़ी, उन्हें अपनी कुर्बानी देनी पड़ी और ऐसे लोगों में जिन्होंने देश के लिए अपने प्राण दे दिए, ऐसे लोगों का नाम यहाँ पर कवयित्री बता रही हैं कि ऐसे लोगों में नाना धुंधु पंत, तांतिया टोपे, अजीमुल्ला अहमद शाह मौलवी, ठाकुर कुंवर सिंह जैसे वीर सैनिक थे, जिन्होंने भारत की आज़ादी के लिए लड़ते हुए अपने प्राण दे दिए। भारत की स्वतंत्रता के इतिहास रूपी आकाश में इनका नाम सूरज चाँद की तरह हमेशा अमर रहेगा और उनकी इस कुर्बानी, उनके इस त्याग और बलिदान को जो अंग्रेज़ थे वो जुर्म समझते थे, अपराध कहते थे। और ये कहानी हमने बुंदेलखंड के हर बोलों के मुँह से सुनी है कि झांसी की जो रानी थी वो बहुत ही वीर थी और वीरता के साथ युद्ध लड़ते हुए उन्होंने वीरगति पाई थी। आज के लिए बस इतना ही। ओम नमः शिवाय।